2024 लोकसभा चुनाव की रेस शुरू होने में अभी लगभग छह महीने का वक्त बाकी है, लेकिन पीएम बनने की रेस अभी से ही शुरू होती हुई नजर आ रही है। विपक्षी दलों ने मिलकर अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी को सत्ता से हटाने के लिए इंडिया गठबंधन बनाया है, जहां 2024 की रणनीति बनाई जा रही है। PM Modi को पूर्व पीएम बनाने की पूरी तैयारी चल रही है। इस बीच कांग्रेस नेता Shashi Tharoor ने बड़ा बयान दिया है।
लोकसभा चुनाव में PM Modi को सत्ता से हटाने के लिए विपक्षी पार्टियों ने मिलकर इंडिया गठबंधन बनाया, जिसे लेकर के PM Modi की टेंशन बढ़ती दिखाई दे रही है। PM Modi को 2024 में हराने के लिए सभी विपक्षी नेता एक मंच पर एक साथ नजर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री बनने को लेकर के कांग्रेस नेता Shashi Tharoor ने कहा कि उन्हें लगता है कि अगर इंडिया गठबंधन को 2024 के लोकसभा चुनाव में जीत मिलती है तो कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष Mallikarjun Kharge या पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को प्रधानमंत्री के रूप में नामित कर सकती है। थरूर ने कहा कि अगले साल के चुनाव में विपक्षी गठबंधन की वजह से हैरानी भरे नतीजे देखने को मिल सकते हैं। इंडिया गठबंधन के बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन को शिकस्त देकर के केंद्र में सत्ता में आने की संभावना है। दरअसल Shashi Tharoor केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में स्थित टेक्नो पार्क में अमेरिकी सिलिकॉन वैली के डी टू सी की साथ बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अभी हमें इंतजार करने और देखने की जरूरत है। उन्होंने आगे कहा कि लेकिन मेरा अनुमान है कि कांग्रेस पार्टी या तो Mallikarjun Kharge, जो भारत के पहले दलित प्रधानमंत्री बनेंगे, या राहुल गांधी प्रधानमंत्री की दौड़ में हो सकते हैं। थरूर ने यह भी कहा कि उन्हें जो भी जिम्मेदारी दी जाएगी वह उसे पूरी ईमानदारी से निभाएंगे। DB LIVE की रिपोर्ट।